अस्सलाम वालेकुम यूट्यूब फैमिली, टीम APNA GHAR.PK के साथ Asad Ali is back with a new video. और आज हूँ मैं बहुत ज़्यादा एक्साइटेड। एक तो है आज जुमे का दिन, and secondly the house we have got in our hands today, it's very very hot. Believe me, what this house has to offer for us in this price range, it's just hard to believe. बहुत कम ऐसे घर होते हैं जिनकी वीडियो शूट करते हुए मज़ा आता है आपको, and this house is one of them. So अभी मुझे ये भी पता है you all people are unconsciously thinking कि यार असद भाई आज आपकी तबीयत तो ठीक है, इतने तारीफ़ों के पुल इस घर के हैं भाई, ऐसी क्या ख़ास बात है इस घर में। सो, अभी हम स्टार्ट करते हैं इस घर का फुल हाउस टूर, और हमेशा की तरह मैं आपको एक एक चीज़ डिटेल के साथ और तफसील के साथ बताऊंगा। और आपको ये चीज़ भी पता है कि मैं जब किसी भी घर को क्रिटिसाइज़ करना होता है या उसको अप्रिशिएट करना होता है, बग़ैर किसी कंजूसी के मैं करता हूँ। सो, इस घर की जो मेन हाईलाइट है वो है जी इसकी प्राइस, और इस प्राइस रेंज के अंदर मैंने इस क्वालिटी का घर इससे पहले नहीं देखा। आप फ्रंट एलिवेशन से स्टार्ट करें इस घर के, ठीक है। फ्रंट एलिवेशन के डिज़ाइन, इस घर के कार पोर्च अभी आपके सामने आ रहा है। फिर जब आप घर के अंदर जाएंगे आपको जो टाइल्स नज़र आएंगी, मोस्ट प्रीमियम टाइल्स, वॉशरूम के अंदर जो एक्सेसरीज़ हैं, जो आपकी कबर्ड्स हैं, कबर्ड्स की लेमिनेशन है, फिर इसके साथ साथ आपका जो पेंट की क्वालिटी है, जो एलईडीज़ की क्वालिटी है, जो आपका किचन के अंदर काम हुआ हुआ है, सब टॉप नॉच। अब ऐसा नहीं है कि इसमें जो है इन्होंने सिर्फ लिपस्टिक करके ज़ाहिरी तौर पे तमाम चीज़ों को अच्छा बनाया हुआ है, इसमें आपको क्वालिटी नज़र आएगी, ठीक है। अभी हम आ चुके हैं इस घर के कार पोर्च के अंदर, and we have got 5 Marla single storey house and we are standing in Adiala road Sanober city, ठीक है। और अभी आपने रेक्टेंगुलर विंडोज़ देखी, जो कि बहुत कम घरों में इस तरह की विंडोज़ दी गई होती हैं, बल्कि एक्सपेंसिव घरों में भी जो है वो इस तरह की विंडोज़ नहीं होती। जैसे ही हम एंटर होते हैं फ्रॉम the drawing room, अब यहाँ पे आप इसके दरवाज़े की क्वालिटी देख लें। ये येलो पैन की जो है वो वुड इस्तेमाल हुई हुई है, जो कि मार्केट में सबसे एक्सपेंसिव होती हैं। इसके हैंडल्स जो कि अभी ओपन नहीं हुए, और थ्रू आउट द हाउस आपको चिनियोटी सीलिंग वर्क देखने को मिलेगा, जो कि बहुत कम होता है। लाहौर के स्पेनिश हाउसेज होते हैं जिसके अंदर अमूमन लोगों ने ये वाला सीलिंग वर्क इस्तेमाल किया होता है, और ये काफ़ी ज़्यादा एक्सपेंसिव होता है, कॉस्टली होता है। और इसके साथ साथ थ्रू आउट द हाउस जो आपके सीलिंग फैंस हैं वो भी बहुत अच्छी कंपनी के हैं। कंपनी का मैं नाम नहीं लूँगा क्योंकि भाई उन्होंने प्रमोशन के लिए मुझे पे नहीं किया। सो <laughs> अच्छा, ये आपने देख लिए बटन्स, और अगेन ये वही रेक्टेंगुलर विंडोज़ है जो आपको बाहर से नज़र आ रही थी। एल्यूमिनियम विंडोज़ यहाँ पे इस्तेमाल की गई हैं। अब जितने भी घर आज तक मैंने शूट किए हैं, 60 टू 70 लैक्स की रेंज के अंदर आपको टाइल फ्लोरिंग, आपका जो येलो पैन की यहाँ पे लकड़ी है, टॉप नॉच कंपनीज़ के आपको सीलिंग फैंस, और इसके साथ साथ जो वॉशरूम एक्सेसरीज़ हैं वो नहीं देखने को मिलती, टू बी वेरी ऑनेस्ट, ठीक है।
और यहाँ पे आप वॉशरूम के अंदर आते हैं तो आपको एक अलग से डेडिकेटेड एग्जॉस्ट देखने को मिलता है। सीलिंग यहाँ पे भी हुई हुई है और इसके साथ साथ अभी जो आपका मिरर दिया गया वॉश बेसिन के साथ ये भी काफ़ी मज़ेदार लग रहा है। इस पर एलईडी लाइट इसके अंदर है, मैंने शायद ऑन नहीं की वीडियो बनाते हुए। एनीवेज़ ड्राइंग रूम के अंदर आप जैसे ही एंटर होते हैं तो ये आपको वॉलपेपर भी नज़र आ जाता है जो कि काफ़ी अच्छा लग रहा है। अभी यहाँ से हम चलते हैं towards the TV lounge of this house और आज की इस वीडियो पे मुझे 4000 लाइक्स चाहिए। कितने? 4000। अभी आपने अगर लाइक नहीं क्लिक किया तो जल्दी से क्लिक कर दें, और अगर नहीं किया ना तो मैं नाराज़ हो जाऊँगा, मैं सीधी सीधी बता रहा हूँ बात। आज मुझे 4000 लाइक्स चाहिए। एनीवेज अभी हम आ चुके हैं टीवी लाउंज के अंदर and we have got this beautiful featured wall in the TV lounge. अब यहाँ पे आप देखें कबर्ड काफ़ी अच्छी दी गई है, जो इसमें लेमिनेशन इस्तेमाल की है, ग्लॉसी लेमिनेशन है। इसके साथ साथ सीलिंग वर्क अगेन वही चिन्योटी सीलिंग वर्क है और इसमें आपको येलो कलर की रोप लाइट दी गई है। अच्छा, कलर स्कीमिंग भी बड़ी अच्छी है, घर कहीं से सफोकेटेड या आपको बंद बंद नहीं लग रहा। उसकी आगे चल के बात करते हैं। ये है जी आपका एलसीडी रैक, बल्कि एक पूरी अलमारी ही है, आप इसे टीवी लाउंज कबर्ड भी कंसिडर कर सकते हैं, जिसमें काफ़ी जगहें नीचे चीज़ें रखने की, सामान को एकोमोडेट ये कर सकता है आपके। और इसकी फिनिश से आपको आइडिया हो रहा होगा कि प्रीमियम काम हुआ हुआ है, सस्ती वाली चीज़ें इस घर में नहीं लगाई गई। मैं इसीलिए हैरान हूँ कि यार इतनी कम प्राइस में इन्होंने आ, इतना माशाल्लाह अच्छा काम किस तरीके से किया है। बात ऐसी है कि अगर आपकी नीयत सच्ची हो ना, चीज़ें हो जाती हैं। काफ़ी हमारे बिल्डर होते हैं पाकिस्तान में जो कि डंडियाँ मारते हैं, क्योंकि यार वो बिजनेसमैन होते हैं और उन्होंने ना अपना प्रॉफिट ही देखना होता है। उन्हें नहीं गर्ज यार कोई इसी बंदे को हम अच्छी चीज़ दें, बुरी चीज़ दें, लॉन्ग टर्म उसके काम आएगी या नहीं आएगी। एनीवेज अभी हम आ चुके हैं किचन के अंदर and look at these laminates. अब डिफरेंट पैटर्न के हैं, जो आपका ग्लास भी है वो सिंपल ग्लास नहीं है, इसके अंदर आपको पैटर्न्स दिए गए हैं और इलेक्ट्रिक हुड यहाँ पे आपको दिया हुआ है। और ये है जी आपके shelves, these are your stoves. अच्छा, अब जितने घर मैंने सिक्सटी सेवेंटी लैक्स की रेंज के अंदर देखे उनमें स्टोव भी नहीं गिवन होता है, इलेक्ट्रिक हुड भी नहीं गिवन होता और किचन गंदा सा होता है। लेकिन this is where this house is making the difference. और uh, एक ओवरऑल लुक आपको दिखा रहा हूँ अगेन किचन की। किचन में भी आपका सीलिंग वर्क दिया गया, तो मैं सिंप्लिसिटी की तरफ आ रहा था। अच्छा, ये घर कहीं से भी आपको ओवरली एग्जेजरेटेड नहीं लगता या किसी जगह मुझे ऐसा फील नहीं हुआ कि यार इन्होंने बहुत ही ज़्यादा ओवर कुक कर दी हैं चीज़ें। All spices are equally balanced, ठीक है, in terms of its design, in terms of its colour, in terms of its taste. बड़ा मज़ा आया मुझे इस घर की वीडियो बनाने में और अभी तक कोई ऐसी जगह मुझे नहीं मिली कि मैं जिसको यार क्रिटिसाइज़ कर सकूं, बल्कि मैं तो यार सोचता ही रह गया कि यार इसको किस तरह से क्रिटिसाइज़ करूं। एनीवेज अभी हम आ चुके हैं बेडरूम नंबर वन के अंदर और इस घर में टोटल टू बेडरूम्स हैं और यहाँ पे आपकी मैट फिनिश की वुडन लेमिनेशन दी गई है। सीलिंग वर्क अगेन नहायत ही शानदार है और आपकी इसके साथ साथ वॉलपेपर आपको दिया गया है। यहाँ से हम आते हैं washroom number two of this house और ये है जी आपके वॉश बेसन। अब वॉश बेसन भी यहाँ पे सस्ते वाला नहीं दिया गया, अच्छा वाला एक्सपेंसिव वाला ये वॉश बेसन है जिसमें पूरा जो है मार्बल का स्लैब इस्तेमाल हुआ हुआ है और ये आपका मिरर है, इसके पीछे एलईडी लाइट्स आपकी लगी हुई हैं। ओवरऑल जो इस घर की सबसे अच्छी चीज़ मुझे लगी है, आप इस घर के किसी भी कोने में आ जाएं, आपको कहीं पे भी जो है वो मीडियोकर फीलिंग नहीं आनी, हर जगह पे प्रीमियम फीलिंग ही आ रही है। और ये हैं जी आपके वॉशरूम के टैब्स, मुस्लिम शावर वहाँ पे आपने देखा। अभी हम यहाँ से निकलते हैं बाहर और we have got three door cupboards और इसके अंदर मिरर भी दिया गया, क्योंकि मेरी तरह का बंदा जो कि बार बार अपने बाल ही सेट करता रहता है उसके लिए एक मिरर होना ज़रूरी होता है। और अभी हम आ चुके हैं बेडरूम नंबर टू के अंदर। तो अगेन देखें यहाँ पे जो आपका वॉलपेपर भी लगा है काफ़ी डिसेंट सोफिस्टिकेटेड लग रहा है, कहीं पे पेंडू टच नहीं आ रहा आपका। टू बी वेरी ऑनेस्ट मैं ये वर्ड यूज़ करूँगा, कहीं पे आपको इस तरह का टच नहीं आ रहा कि यार चीज़ें ओवर कुक की गई हैं। और अगेन थ्री डोर कबर्ड आपकी जो कि मैट फिनिश लेमिनेशन के साथ बनी हुई है, उसके दरमियान में मिरर, और इसको ओपन करके भी मैं दिखा देता हूँ, जगह इसके अंदर काफ़ी ज़्यादा होगी और आप अपना इजीली सामान यहाँ एकोमोडेट कर सकते हैं। तो आज की वीडियो I hope कि आप लोगों को पसंद आई होगी। सजेशंस भी दे सकते हैं कमेंट्स में, और मुझे ये बता दें कि आज ये वीडियो आप कहाँ कहाँ से देख रहे हैं, ताकि मुझे भी पता चले यार मेरी ऑडियंस कहाँ कहाँ पे बैठी हुई है, अपने कंट्री का नाम या जिस सिटी से देख रहे हैं। और अभी हम आ चुके हैं जी last washroom of this house, washroom number three, और यहाँ पे अगेन एग्जॉस्ट दिया गया है जो कि अच्छी बात है। और सिमिलरली यहाँ पे आपको टॉवल की भी जगह दी गई है, हैंग कर सकते हैं आप, और आपका वॉश बेसन, आपका मुस्लिम मुस्लिम शॉवर, इसके साथ साथ जो आपका वाटर टैब हैं। यहाँ से अभी हम निकलते हैं बाहर और अगेन एक ओवरव्यू आपको पूरे घर का दिखा देता हूँ। This was your TV lounge, और अभी ये है जी कार पोर्च, आपका कार पोर्च भी काफ़ी मज़ेदार है। और ये है आपकी स्टील रेलिंग, और यहाँ से हम चलते हैं अभी ऊपर आपके रूफ़ टॉप पे। रूफ़ टॉप पे भी यहाँ पे आपको चिप्स दी गई है, खाली नहीं छोड़ा गया। तो अगेन वही बता रहा हूँ कि किसी जगह पे जाके ये फील नहीं होता कि यार मालिक ने कहीं ना कहीं डंडी मारी है, मैं तो परेशान हो गया था, इसको क्रिटिसाइज़ कैसे करूँ। एनीवेज अभी हम इस घर की प्राइस की बात करते हैं। आप लोगों ने थंबनेल पे भी देखा होगा सिक्सटी एट लैक्स इस घर की प्राइस है। और अब डिसाइड आप लोगों ने करना है यार, अब मैं इससे ज़्यादा कितना बोलूँ।
कि ये घर वर्थ इट है कि नहीं है, और मैंने तो अपना ओपिनियन दे दिया। अच्छा, ये इस पर जो है ना चिप्स है through out the roof top, सिर्फ इसकी रगड़ाई नहीं हुई हुई तो इसलिए आपको इस तरह लग रही होगी। और अगर अब बात की जाए इस घर की एम्यूनिटीज़ की, तो यहाँ पे आपको इलेक्ट्रिसिटी अवेलेबल है, वाटर सोसाइटी की तरफ से आपको प्रोवाइड किया जाएगा, तो पानी और बिजली का यहाँ पे कोई इशू नहीं है। लेकिन अभी यहाँ पे गैस की मीटर्स नहीं इंस्टॉल हो रहे, तो आपको गैस यहाँ पे नहीं मिलेगी। और स्ट्रीट व्यू की अगर बात की जाए तो यहाँ पे तमाम नए घर बन रहे हैं, इसी वजह से आपको स्ट्रीट जो है वो मेस्ड अप लगेगी। लेकिन ये गली जो है पूरी सीमेंटेड है, कहीं से भी कच्ची नहीं है। और viewer at Sanobar city, Adiala road, Rawalpindi. और आई होप कि आप लोगों को ये वीडियो पसंद आई होगी आज की। This house was for 68 lakhs, 5 Marla single storey. इंशाल्लाह मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में। अपना ख्याल रखिएगा, अल्लाह हाफिज़।